दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम टोटल पाँच शेयर्स को कवर करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले शेयर्स का नाम है SBI CARD, जहाँ पर हमें तीन बड़ी अपडेट्स देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, SBI CARD के क्वार्टर टू के रिजल्ट आपको 28 अक्टूबर के दिन देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ कंपनी ने फंड रेजिंग से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहाँ पर डिक्लेयर करी है और साथ ही साथ 29 अक्टूबर से SBI CARD भी आपको एफ एंड ओ के अंदर इंटर होते हुए देखने को मिलने वाला है। तो इन्हीं तीन बड़ी न्यूज़ के कारण आपको कल के Trading सेशन में भी SBI CARD के अंदर लगभग साढ़े चार परसेंट तक के शानदार मूवमेंट देखने को मिल चुके हैं। साथ ही साथ अगर आप इसके पिछले छः महीने के रिकॉर्ड्स भी उठाकर देखेंगे तो पिछले छः महीने के अंदर भी इस शेयर्स ने लगभग 25% तक के शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। वहीं अगर पिछले एक साल के चार्ट पैटर्न को भी चेक करें तो पिछले एक साल के अंदर ये शेयर्स 50% तक के रिटर्न और मैक्सिमम में लगभग साढ़े दस परसेंट तक के रिटर्न्स यहाँ पर ये बनाकर दे चुका है। लेकिन देख सकते हैं मैंने आपके सामने कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट ओपन कर ली है, जिसमें आपको 28 अक्टूबर के दिन SBI CARD के क्वार्टर टू के रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं और साथ ही साथ company non convertible convertible debentures के थ्रू लगभग 2000 करोड़ रुपए की फंड रेजिंग भी यहां पर करने वाली है। साथ ही साथ 29 अक्टूबर के दिन यानी कि रिजल्ट के ठीक एक दिन बाद से आपको ये शेयर एफ एंड ओ के अंदर भी एंटर होते हुए देखने को मिलने वाला है, जिसका एक पॉजिटिव आउटकम्स आपको SBI CARD की शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो यदि आपने SBI CARD के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। और अगर आप इस शेयर्स के अंदर फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो डेफिनेटली करंट शेयर प्राइस से आप इसके अंदर बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं। अगर आप इस शेयर्स के वॉल्यूम बेस्ड काम को भी देखेंगे तो काफ़ी शानदार वॉल्यूम बेस्ड काम हमें डेली बेसिस पर इस शेयर्स के अंदर देखने को मिल रहा है। अगर आप डिलीवरेबल बेस्ड परसेंटेज भी देखेंगे तो लगभग 46 टू 50 परसेंटेज डेली बेसिस पर इस शेयर्स के अंदर वॉल्यूम ट्रेड होते हुए हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों बात कर लें अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है Zen Technologies Limited. Zen Technologies Limited को लेकर भी यहाँ पर जैसा कि आपको पता है कि ये कंपनी डिफेंस से रिलेटेड है और साथ ही साथ इनका जो मेन बिजनेस है वो यहाँ पर ड्रोन बनाने का भी इनका बिजनेस है और ड्रोन को लेकर यहाँ पर हमें रिसेंटली पीएलआई स्कीम भी देखने को मिल चुकी है, जिसमें ज़ेन टेक्नोलॉजीज को भी काफ़ी ज़्यादा उसका बेनिफिट मिला है। लेकिन लास्ट Trading सेशन में हमें इस शेयर्स के अंदर लगभग तीन परसेंट तक की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आपने ज़ेन टेक्नोलॉजीज के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर आपके लिए 30 अक्टूबर का दिन बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, यानी कि नेक्स्ट वीक आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। उसके पहले यदि आप यहाँ पर इसके डिलीवरेबल बेस काम को भी देखेंगे तो यहाँ पर 50% तक क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर ट्रेड होते हुए आपको ज़ेन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड के अंदर देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप इसकी ऑर्डर बुक भी चेक करेंगे तो काफ़ी शानदार फ्रेश बाइंग यहाँ पर हमें कंटिन्यूसली बेसिस पर आते हुए देखने को मिल रही है। ज़ेन टेक्नोलॉजीज के अगर फाइनेंशियल रिजल्ट की बात करी जाए तो क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट हमें 30 अक्टूबर 2021 के दिन देखने को मिलने वाले हैं और साथ ही साथ कुछ और बिजनेस मैटर्स भी यहां पर डिस्कस होते हुए हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो यदि आपने ज़ेन टेक्नोलॉजीज के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर आप दो सौ रुपये के सपोर्ट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अपनी पोजीशंस को शॉर्ट टर्म पर्पज से 30 अक्टूबर तक कंटिन्यू कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस शेयर के अंदर टू फिफ्टी रुपीज़ के लेवल से भी एंट्री लेकर बैठे हैं तो यहाँ पर लॉस में आपको अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ नहीं करना है। यहाँ पर 30 अक्टूबर के दिन आपको कुछ बड़ी मूवमेंट यहाँ पर इस शेयर्स के अंदर आते हुए देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों बात कर ले अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्री लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कंटिन्यूसली इस शेयर्स के अंदर आपको गिरावट देखने को मिल रही है। लास्ट Trading सेशन में भी लगभग पौने तीन परसेंट तक की बड़ी गिरावट आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके पीछे लगभग एक से दो बड़े रीजन हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्री के यहाँ पर जो प्लांट्स है वो हमें शटडाउन होते हुए देखने को मिले, जिस कारण से इसका इंपैक्ट आपको इसकी शेयर प्राइस के ऊपर भी देखने को मिला है। हालांकि अगर पिछले छः महीने के चार्ट पैटर्न्स को आप देखेंगे तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स ने लगभग एक सौ इकतालीस परसेंट तक के शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। वहीं अगर हम पिछले एक साल के चार्ट पैटर्न की बात करें तो एक सौ अस्सी परसेंट तक के रिटर्न, और अगर आप मैक्सिमम में भी देखेंगे तो लगभग डेढ़ सौ परसेंट तक के रिटर्न्स ये कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। वहीं अगर बात करें लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्री लिमिटेड के, अगर हम चार्ट पैटर्न्स की भी बात करें तो यहाँ पर Trading सेशन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अगर ये शेयर्स आपको चार सौ रुपये के लेवल्स पर अगर मिलता है तो यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग करते हुए लॉन्ग टर्म पर्पज से इस शेयर्स के अंदर अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रख सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स के भी वॉल्यूम बेस्ड काम को एनालिसिस करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस शेयर्स के अंदर हमें पैंतीस परसेंट से छत्तीस परसेंट तक क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पर अभी लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स की तरफ से किसी प्रकार की कोई कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट हमें देखने को नहीं मिल रही है, जिस कारण से यहाँ पर शेयर्स के अंदर कोई अपवर्ड के मूवमेंट भी यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं किए जा रहे हैं। साथ ही साथ शेयर्स एएसएम लिस्ट के अंदर भी देखने को मिल रहा है, जिस कारण से इसके ऊपर प्रेशर आते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो यदि आपने लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स के अंदर भी Investment कर रखा है तो यहाँ पर आप कंपनी के क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर होने तक इस शेयर्स के अंदर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। दोस्तों बात करें अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है Bajaj finance limited. Bajaj finance limited के लिए भी नेक्स्ट वीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि क्वार्टर टू के रिजल्ट हमें 26 अक्टूबर के दिन बजाज फाइनेंस लिमिटेड के देखने को मिलने वाले हैं। और साथ ही साथ इसके जो टारगेट प्राइस भी निकल कर आ रहे हैं वो आठ हज़ार एक सौ रुपये के शॉर्ट टर्म के निकल कर आ रहे हैं। बजाज फाइनेंस लिमिटेड भी पिछले छः महीने के अंदर लगभग तिरसठ परसेंट तक के रिटर्न, वहीं अगर पिछले एक साल के चार्ट पैटर्न को भी चेक करें तो एक सौ चौंतीस परसेंट तक के रिटर्न, अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी चेक करेंगे तो एक लाख चौंतीस हज़ार परसेंट तक के रिटर्न्स ये कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। साथ ही साथ अगर हम बजाज फाइनेंस लिमिटेड का अगर Trading चार्ट भी देखें तो रिसेंटली एटीन्थ अक्टूबर को ही आपको इस शेयर्स के अंदर नया ऑल टाइम हाई भी देखने को मिला था। और साथ ही साथ इस शेयर के अंदर भी हमें वॉल्यूम बेस्ड काम बहुत ही शानदार कंटिन्यूसली बेसिस पर देखने को मिल रहा है। लास्ट Trading सेशन में भी बजाज फाइनेंस लिमिटेड की लगभग 40% क्वांटिटी हमें डिलीवरेबल बेस पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 26 अक्टूबर 2021 के दिन आपको बजाज फाइनेंस लिमिटेड के क्वार्टर टू के रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो यदि आपने बजाज फाइनेंस के अंदर Investment कर रखा है तो मंडे के दिन आप इस शेयर्स के अंदर आठ हज़ार एक सौ रुपये का टारगेट लेकर इस शेयर्स के अंदर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू रख सकते हैं। दोस्तों बात करें अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है बजाज फिनसर्व लिमिटेड, जहां पर लास्ट Trading सेशन में हमें इस शेयर्स के अंदर एक फ्लैट क्लोजिंग यहां पर देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप इसके चार्ट पैटर्न को भी चेक करेंगे तो बजाज फिनसर्व लिमिटेड ने भी पिछले छः महीने के अंदर 86% तक के रिटर्न, पिछले एक साल में लगभग 227% तक के रिटर्न, और अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखेंगे तो लगभग 2800% तक के रिटर्न्स ये शेयर अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दे चुका है। साथ ही साथ अगर हम बजाज फिनसर्व लिमिटेड के भी अगर यहाँ पर Trading सेशन की बात करी जाए तो रिसेंटली हमें इस शेयर्स के अंदर भी नया ऑल टाइम हाई देखने को मिला था और साथ ही साथ इसके जो भी जो टारगेट प्राइस निकल कर आ रहे हैं वो बीस हज़ार रुपये तक के टारगेट प्राइस निकल कर आ रहे हैं। बजाज फिनसर्व के अंदर भी आपको बहुत जल्दी यहाँ पर बोनस या स्प्लिट जैसी कुछ बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसकी शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर हमें देखने को मिल रही है, जिसके कारण बहुत ही जल्दी आपको इस शेयर्स के अंदर भी यहाँ पर आपको बोनस और स्प्लिट जैसे बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल सकती है। बजाज फिनसर्व के अंदर भी आपको लास्ट Trading सेशन में लगभग 17% क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि ला नेक्स्ट वीक इस शेयर के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि 28 अक्टूबर के दिन हमें बजाज फिनसर्व के भी क्वार्टर टू के रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ आज के दिन हमें एक इन्वेस्टर मीटिंग भी यहां पर कॉन्फ्रेंस से होते हुए देखने को मिल रही है, जिसके आउटकम्स मैं आपको Telegram Channel पर आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो यदि आपने Telegram Channel को अभी तक ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।